हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel SSC coaching centre में स्वागत है। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो चक्रवृद्धि ब्याज का है और मैं आपको बता दूं, ये वीडियो मैंने पहले भी अपलोड किया था बनाकर, लेकिन उस समय इसको कुछ लोगों ने देखा नहीं, बहुत ही कम लोगों ने देखा, जबकि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगा तो ये वीडियो फिर मैं फिर से बना करके अपलोड कर रहा हूं ताकि ये वीडियो आप लोग सभी सीख जाएं और आपको अच्छे से जानकारी प्राप्त हो जाए, जिससे कि आप तैयारी कर रहे हैं उसमें बहुत आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अट्ठाईस सौ रुपये का पांच प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। ठीक है, हमें कभी भी अब इस तरह का प्रश्न दिखेगा तो हमें जो मतलब है वो सिर्फ दर से मतलब है, जो रेट हमें दे रखा है हमको रेट लिख लेना है। कितना है रेट? पांच प्रतिशत का है। और पांच प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, तो पांच लिखेंगे। प्रतिशत का मतलब बटे में सौ होता है, पांच एकम पांच और पांच से कटेगा ये बीस बार में। ठीक है, नीचे वाली वैल्यू आपको अच्छे से पता है, प्रिंसिपल होती है, यानी कि कॉस्ट प्राइस होता है। ठीक है, कॉस्ट प्राइस या प्रिंसिपल कह लो। अब बीस रुपए पर ऊपर क्या है, एक, तो बीस रुपए की चीज पर एक रुपए का फायदा, मतलब बीस रुपए मेरा कॉस्ट प्राइस है और बीस में मैं एक जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा, इक्कीस। तो बीस रुपए की चीज को मैं उसमें एक रुपया जोड़ के बेचूंगा, यानी कि इक्कीस में बेचूंगा, तो मुझे प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, एक का हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो एक रुपया मेरे प्रॉफिट का है, ये जो मेरा एक रुपया है ये क्या है, प्रॉफिट का। तो आप एक तरफ प्रिंसिपल रख लेंगे, एक तरफ अमाउंट। प्रिंसिपल आपका कितना भैया, बीस रुपया, अमाउंट कितना हो जाएगा, बीस में एक जोड़ देंगे तो इक्कीस आपका अमाउंट। ठीक है, जैसे कि आप क्या कर रहे हैं, बीस रुपए की चीज को इक्कीस रुपए में बेच रहे हैं, तो एक रुपए का फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा, बिल्कुल हो रहा है। अब यहां पर हमेशा याद रखना कि प्रश्न क्या है, दो वर्ष के लिए है। प्रश्न क्या है दोस्तों, दो वर्ष के लिए है। प्रश्न दो वर्ष के लिए रहेगा तो पावर दो कर देना है, और तीन वर्ष के लिए यदि रहेगा तो पावर तीन कर देना है। दो वर्ष के लिए है तो पावर दो कर दो, तो बीस की पावर दो का मान होता है चार सौ, इक्कीस की पावर दो का मान होता है चार सौ इकतालीस। अब हमारी कोई राशि चार सौ थी, चार सौ से हो गई चार सौ इकतालीस, तो कितने बढ़ गई हमारी, आप बोलेंगे सर इकतालीस रुपया बढ़ गई, ब्याज का हमें इकतालीस रुपया मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे हमारा मूलधन कितना था, अट्ठाईस सौ रुपये, और यहाँ पे कितना है, चार सौ रुपये। तो अट्ठाईस सौ था और रियल में है अट्ठाईस सौ, ठीक है, रियल में अट्ठाईस सौ है और यहाँ पे कितना है, चार सौ। तो चार सौ से अट्ठाईस सौ कितने गुना पर है, तो चार सत्ते अट्ठाईस, मतलब सात गुना है। जब हमारा मूलधन सात गुना है तो जो ब्याज है हमारा वो भी सात गुना रहेगा और जो अमाउंट है हमारा वो भी सात गुना रहेगा। ठीक है, तीनों चीजें वही रहेंगी। अब इकतालीस का सात गुना कर दूंगा, सात एक कम सात, सात चौके अट्ठाईस, ये ब्याज हमारा अट्ठाईस दो अट्ठाईस सात हो गया। अगर मैं अमाउंट को सात गुना करूंगा, सात एक कम सात, सात चौके अट्ठाईस का आठ, कैरी का दो, सात चौके अट्ठाईस, कैरी का दो, तीस। हमसे पूछा क्या है, ब्याज क्या होगा, तो मेरा ब्याज भाई इकतालीस था और सात गुना होने पर कितना हुआ, दो सौ सतासी। यही मेरा ब्याज है, यही मेरा आंसर है दो सौ सत्तासी। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
अमाउंट पूछ लेता तो ये सही था। ठीक है, सभी को समझ में आया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी धन पर 20% चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में ब्याज 440 रुपये हो जाता है तो मिश्र धन बताइए। हमने क्या बताया कि आपको रेट से मतलब है, रेट कितना है आपको 20% का, इसको सॉल्व करेंगे 20% का मतलब बटे में 100, 20 एकम 20, 20 पंजे 100, नीचे वाली वैल्यू कॉस्ट प्राइस यानी कि मूलधन। ठीक है, और नीचे में क्या करेंगे, ऊपर वाले को जोड़ देंगे आप तो ये हो जाएगा आपका अमाउंट। ठीक है, तो एक तरफ प्रिंसिपल लिख लेना है, एक तरफ अमाउंट। प्रिंसिपल 5 है और 5 में एक जोड़ देंगे तो 6 आपका अमाउंट हो गया। अगर दो वर्ष की बात है तो पावर 2 कर देंगे और 3 की बात रहती है तो पावर 3। तो 5 की पावर 2 का मान 25, 6 की पावर 2 का मान 36। अब देखिए यहां पर आप एक चीज समझिएगा, आपको क्या दे रखा है, ब्याज दे रखा है 440 रुपया, और जबकि हमारे 25 रुपए की राशि 36 हो जाएगी तो हमें ब्याज कितना मिलेगा, 11 रुपए का। और ब्याज यहां पर कितना मिल रहा है, यहां पर ब्याज मिल रहा है हमें 440 रुपए का। तो 11 से 444 कितने गुना पर है, आप बोलेंगे सर 40 गुना पर है। क्या बोलेंगे, 40 गुना है। जब ब्याज मेरा 40 गुना है तो मेरा जो अमाउंट है वो भी 40 गुना हो जाएगा और जो प्रिंसिपल है वो भी मेरा 40 गुना हो जाएगा। पूछ क्या रहा है हमसे, पूछ रहा है मिश्र धन बताओ, मतलब अमाउंट पूछ रहा है, तो अमाउंट निकाल लो बस, खत्म प्रश्न। ठीक है, 40 गुना हो जाएगा तो 36 का 40 गुना कर दो भैया, ये जीरो आ जाएगा लास्ट में, चार छिंग भाई चार छिंग चौबीस का चार, कैरी का दो, चार त्रिक का बारह, कैरी का दो चौदह, चौदह सौ चालीस आपका मिश्र धन हो जाएगा, अमाउंट हो जाएगा, यानी कि 1440। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब। क्लियर हुआ सभी को, आसानी से समझ में आ रहा है। अब देख लेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी धन का तैतीस पूर्णांक एक बट्टे तीन प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष में मिश्र धन चौसठ सौ रुपये हो जाता है तो चक्रवृद्धि ब्याज बताइए। क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमें जो रेट दे रखा तैतीस पूर्णांक एक बट्टे तीन परसेंट का, इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो तीन का गुना तैतीस में करूंगा निन्यानवे, निन्यानवे एक जोड़ूंगा सौ बट्टे तीन हो जाएगा ये सौ बट्टे तीन, और प्रतिशत का मतलब भी बट्टे में सौ होता है तो बट्टे में सौ, ऊपर कितना रहेगा सौ, सौ का गुना तीन से करूंगा तीन सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गया, बचा क्या एक बट्टे तीन। तो नीचे वाली वैल्यू क्या होती है, कॉस्ट प्राइस यानी कि प्रिंसिपल, और नीचे में एक जोड़ देंगे तो ये अमाउंट हो जाएगा। तो एक तरफ प्रिंसिपल लिख लो, एक तरफ अमाउंट। प्रिंसिपल तीन, अमाउंट कितना तीन में एक जोड़ देंगे अमाउंट चार। दो वर्ष की बात है, पावर दो कर दीजिए, तीन की पावर दो का मान नौ, चार की पावर दो का मान सोलह, कोई राशि नौ रुपये से सोलह हो रही है, कितनी बढ़ रही है सात, तो सात हमारा ब्याज का बढ़ गया, सात हमारा कितना बढ़ गया ब्याज। ठीक है, हमसे क्या पूछ रहा है, हमें मिश्र धन दे रखा है चौसठ सौ रुपया, हमारे पास मिश्र धन कितना है सोलह है, और दे कितना रखा है हमें चौसठ सौ रुपये दे रखा है।
तो सोलह से चौसठ कितने गुना पर है भाई? सोलह चौके चौसठ, कितना? सोलह चौके चौसठ, चौसठ चार गुना हो गया और ये दो जीरो, तो चार सौ गुना पर है भाई। जब हमारा अमाउंट चार सौ गुना है, मिश्रधन चार सौ गुना है, तो जो ब्याज है वो भी कितना रहेगा? चार सौ गुना रहेगा, और जो प्रिंसिपल है वो भी आपका चार सौ गुना रहेगा। लेकिन पूछा क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज बताओ, तो ब्याज भी हमारा चार सौ गुना कर दो, सात चौके अट्ठाईस और दो जीरो, मतलब ब्याज हो जाएगा हमारा अट्ठाईस सौ। ये आपका सही जवाब, सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि किसी निश्चित धन का तीन वर्ष में दस परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज नौ सौ तिरानवे रुपये है तो साधारण ब्याज क्या होगा? हमें दे रखा है दस परसेंट का दर, दस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू दस लिखेंगे, प्रतिशत का मतलब बटे में सौ होता है, ठीक है भाई, कटा लो, एक जीरो से एक जीरो गया तो एक बट्टे दस हो गया कि नहीं हो गया ये? तो नीचे वाली वैल्यू प्रिंसिपल या कॉस्ट प्राइस कुछ भी कह लो, और दस में एक जोड़ देंगे ग्यारह आपका अमाउंट। तो एक तरफ प्रिंसिपल लिखना है और एक तरफ अमाउंट, प्रिंसिपल दस हो जाएगा, अमाउंट आपका ग्यारह हो जाएगा, दस में एक जोड़ देंगे ग्यारह। प्रश्न है तीन वर्ष के लिए, तो भैया पावर तीन कर देंगे, दस की पावर तीन का मान एक हजार होता है और ग्यारह की पावर तीन का मान तेरह सौ इकतीस होता है। कोई राशि हमारी एक हजार से तेरह सौ इकतीस हो गई तो कितनी बढ़ गई भैया? तीन सौ इकतीस बढ़ गई, ठीक है। ये बढ़कर जो रहा है वही तो हमारा ब्याज है। अब हमसे प्रश्न में क्या दे रखा है उसे देखिए, चक्रवृद्धि ब्याज नौ सौ तिरानवे, ब्याज हमारा कितना आया है तीन सौ इकतीस, और जबकि रियल में दे रखा है नौ सौ तिरानवे, कितना? नौ सौ तिरानवे। तो ये कितने गुना पर है भाई? तीन सौ इकतीस से कितने गुना पर है? आप बोलेंगे सर तीन गुना है। जब ब्याज तीन गुना है तो अमाउंट भी कितना हो जाएगा? अमाउंट भी तीन गुना हो जाएगा, और जो आपका प्रिंसिपल है वो भी कितना? तीन गुना हो जाएगा। पूछ क्या रहा है? साधारण ब्याज क्या होगा? भाई साधारण ब्याज पूछ रहा है क्या होगा? साधारण ब्याज मतलब चक्रवृद्धि ब्याज दे करके वो पूछ रहा है साधारण ब्याज। प्रश्न क्या मतलब समझिए आप, चक्रवृद्धि ब्याज दे करके उसने पूछा आपसे साधारण ब्याज क्या होगा भाई। आप देखिए प्रश्न में क्या, तीन वर्ष में दस परसेंट की दर से, मतलब एक वर्ष का जो रेट है वो दस परसेंट है, तो तीन वर्ष का रेट क्या हो जाएगा? तीस परसेंट हो जाएगा। भाई तीन वर्ष का रेट क्या हो जाएगा? तीस परसेंट। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहां पे मैंने निकाला, ये मेरा ब्याज तीन गुना था तो मेरा प्रिंसिपल भी तीन गुना आ जाएगा, एक हजार का तीन गुना प्रिंसिपल हो गया मेरा तीन हजार। अब मैंने प्रिंसिपल निकाल लिया ना, मूलधन मुझे पता चल गया, अब मैं निकाल लूंगा। भाई एक साल का रेट मेरा दस है तो तीन साल का तीस हो जाएगा, तो मेरे पास मूलधन क्या है? तीन हजार है। तीन हजार का मैं क्या करूंगा, सीधा सीधा तीन परसेंट निकाल लूंगा। भाई तीन साल का निकल आएगा, क्योंकि एक साल का दस है तो तीन साल का तीस हो जाएगा। तो मेरे पास मूलधन पता हो गया तीन हजार, तो सीधा सीधा तीस परसेंट निकाल लेता हूं मैं।
परसेंट का मतलब बटे में सौ, तो कटा लो, जीरो से जीरो गया, एक जीरो से एक जीरो गया, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा और दो जीरो ये नौ सौ रुपया हो गया। तो साधारण ब्याज पूछ रहा है ना भैया, तो साधारण ब्याज नौ सौ रुपये है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही। चक्रवृद्धि ब्याज नहीं पूछा उसने, चक्रवृद्धि ब्याज का कोई वो उसने साधारण ब्याज लगा दिया अपना बीच में, जबकि हम इस तरीके से अमाउंट भी निकाल लेते, प्रिंसिपल भी निकाल लेते, ब्याज भी निकाल लेते, लेकिन ये तीनों चीजें हटा के वो चक्रवृद्धि ब्याज की वो साधारण ब्याज पूछ लिया उसने। कोई बात नहीं, हम बता देंगे जब तरीका मालूम है तो। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी धन का पहले वर्ष के लिए तैतीस पूर्णांक एक बट्टे तीन परसेंट, दूसरे वर्ष के लिए साढ़े बारह परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज से दो वर्ष में मिश्र धन बारह सौ रुपये हो जाता है, तो वह धन बताइए। हमें रेट कितना दे रखा है, तैतीस पूर्णांक एक बट्टे तीन परसेंट का। इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, हमने आपको निकाल करके बताई थी, एक बट्टे तीन होती है, यही तो होती है एक बट्टे तीन। तो आप क्या करें, एक तरफ तो वही करेंगे प्रिंसिपल और एक तरफ अमाउंट लिखेंगे। अब देखिए प्रिंसिपल मेरा कितना है, नीचे वाली वैल्यू प्रिंसिपल होती है, तो प्रिंसिपल मेरा कितना हो गया तीन, और तीन में एक जोड़ के लिख देंगे चार, तो अमाउंट हो गया चार। दूसरा रेट मुझे दे रखा है साढ़े बारह परसेंट का, साढ़े बारह परसेंट, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बट्टे आठ, तो प्रिंसिपल मेरा कितना हो गया आठ हो गया, प्रिंसिपल मेरा आठ, तो मैं आठ लिख लूंगा यहाँ, आठ में एक जोड़ दूंगा नौ मेरा अमाउंट। ठीक है, ये प्रश्न यहां तक सही है। अब आठ त्रिक का चौबीस, चार निमे का छत्तीस, ठीक है, अब कटा लो भाई, बारह दुने का चौबीस, बारह त्रिक का छत्तीस। पूछा क्या है हमसे, धन बताना है, प्रिंसिपल बताना है हमसे। क्या पूछ रहा है हमसे, उसने पूछा है प्रिंसिपल बताना है। अनुपात में इनकी वैल्यू दो और तीन निकल के आ गई। ठीक है, अब हमारे पास मिश्र धन दे रखा है बारह सौ, अब मेरे पास मिश्र धन कितना है तीन है, अनुपात में तीन और रियल में कितना है भाई बारह सौ है, तो तीन से बारह सौ कितने गुना है, तीन चौके बारह और दो जीरो मतलब चार सौ गुना। जब हमारा मिश्र धन चार सौ गुना तो हमारा प्रिंसिपल भी कितना गुना भैया चार सौ गुना, तो चार सौ का गुना दो से कर दो मतलब आठ सौ हो जाएगा। यही आपका सही जवाब आठ सौ, बी ऑप्शन खत्म हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत किसी को बिल्कुल नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पांच नंबर का प्रश्न मैंने आपके लिए छोड़ दिया था ताकि ये प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा। किसी राशि पर दो वर्षों में चार परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ दो रुपया है, उसी राशि पर उतने ही समय में उसी दर से साधारण ब्याज क्या होगा, आप मुझे बताएंगे कमेंट में इसका आंसर। तो ये प्रश्न मैं क्या दे रहा हूं, आप मुझे कमेंट में इसका आंसर बताएंगे। ठीक है, कमेंट में। ये प्रश्न दोस्तों आपके लिए होमवर्क है। कमेंट बॉक्स आपका ओपन कर रखा है, आप अपना अपना आंसर कमेंट कीजिए, पेन और पेपर लेके स्टार्ट हो जाइए। ठीक है, सबसे पहले कमेंट कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।